दोस्तों यहाँ पे जो ये लिप एरिया होता है, इसके आसपास आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा पिगमेंटेशन हो जाता है, डार्कनेस आ जाती है। आज मैं ये जो करने वाली हूँ, एक बार में सिर्फ इसका जो रिजल्ट है आपको दिखने वाला है। बहुत ही अच्छी रेमेडी होने वाली है ये, बिल्कुल लाइव रिजल्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसके लिए मैं ज्यादा कुछ मेहनत नहीं करने वाली हूँ। किचन में मेरे जो जो एक दो चीजें रहती हैं उन्हीं से मैं करने वाली हूँ। मैं कुछ भी बाहर से चीज नहीं लाने वाली हूँ, ताकि जब आप ये करें तो आपको कुछ भी बाहर से लाने की जरूरत ना पड़े। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दो, दोस्त रोली और आप देख रहे हैं Rolis lifestyle. उम्मीद करती हूं कि आप सब घर में हैं और सुरक्षित हैं। तो आज ये जो लिप के आसपास की जो डार्कनेस होती है, इसके लिए मैं एक home remedy लेके आई हूं जो कि हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट से है और हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, जो कि मैं लाइव डेमो आप लोगों को देने वाली हूँ। इसके लिए हमें करना क्या है, इसके लिए आपको जितनी एरिया में लगाना है उस हिसाब से ले लीजिए हल्दी। अगर हल्दी नेचुरल होगी तो और भी ज्यादा अच्छी है। जैसे कि मसाले की जो डिब्बे में है वो वाली हल्दी प्लीज मत लीजिएगा, कहीं उसमें मिर्ची विर्ची पड़ी रही तो फिर गजब हो जाएगा। तो आप एक काम कीजिएगा, जो भी हल्दी आपके पास फ्रेश पड़ी हो न्यू पैकेजिंग में, वो वाली आप हल्दी ले लीजिए। और प्योर जो लेमन है ना, बिल्कुल भी आपको पानी वानी मत मिलाइएगा उसमें, सिर्फ सिर्फ जो मतलब जूस है ना नींबू का, नींबू का जो रस है उसमें आप इस हल्दी को ऐड कर लीजिए। और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके पूरा यहां से यहां तक इसको पेस्ट को लगा दीजिए। अब इस पेस्ट को लगा के कम से कम पंद्रह मिनट के लिए, कम से कम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि अच्छे से रगड़ना है उसको, ऐसे ही नहीं वॉश करना है, उसको अच्छे से रगड़ना है। रगड़ रगड़ के आप छुड़ा के उसके बाद उसको उस वहां पे जिस एरिया में भी आपने लगाया है आप मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं। ये दोस्तों रेमेडी हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाली है, बिल्कुल भी ये जो रेमेडी है फेल नहीं होने वाली है। अगर आपको विश्वास नहीं होता है तो आपको करके इसको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि क्या होता है ना कि जब तक हम कोई चीज करके नहीं देखते हैं तब तक हमें समझ में नहीं आता क्या सच में ये चीज वर्क करेगा कि नहीं करेगा। फ्रेंड्स, देखा आप लोगों ने जो रिजल्ट था कितना अच्छा आया है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरी videos को पसंद करते हैं। कोई कोई भी ऐसी वीडियो जो आप लोग मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं, जिन आप चाहते हैं कि मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, तो नीचे एक बार कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।